Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए उन्नीसवीं शती में खड़ी बोली का साहित्यिक भाषा के रूप में विकास से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को आज हम लोग सॉल्यूशन देखेंगे, जो कि एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब आज जो होगा ये प्रैक्टिस सेट टू रहेगा इसका। इसमें हम लोग लगभग ऑलमोस्ट 40 प्रश्न करेंगे, इक्यावन नंबर से लेके 90 नंबर प्रश्न तक सॉल्यूशन देखेंगे। और आप लोग खुद से एनालिसिस कीजिएगा, खुद से टेस्ट दीजिएगा, आप लोग कौन सा पोर्शन वीक है इसमें। तो मैंने टॉपिक ही बता दी दूंगा लास्ट में कि क्या-क्या टॉपिक आपको पढ़ने हैं, जैसे फोर्ट विलियम कॉलेज हो गया और भारतेंदु पूर्व युग, भारतेंदु युग, ये जितना मैं टॉपिक बता रहा हूँ ना, आप इसको बिल्कुल अच्छे ढंग से करके जाइए, क्योंकि प्रश्न यहीं से आपके बनेंगे। शुरुआत करने से पहले अगर आप Jharkhand pgt Hindi का तैयारी कर रहे हैं तो किसी प्रकार का नोट्स या पीडीएफ चाहते हैं तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। ओनली मैसेज, टोटल सिलेबस का नोट्स, इंडिविजुअल टॉपिक का, इंडिविजुअल खंड का, कैसे भी आप परचेस कर सकते हैं अगर चाहते हो, इंटरेस्टेड हैं तो। अदरवाइज आप लोग यूट्यूब में सारे मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ, अगर आपके पास टाइम है तो नोट डाउन कर लीजिए इस सबको सारे को। 51 नंबर जो है, भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक हैं। चार विकल्प दिए हुए हैं, मुंशी सदा सुखलाल, रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट, महादेवी वर्मा। तो आप लोग सही जवाब दे रहे होंगे, ये इसका राइट आंसर जो हो जाएगा विकल्प क हो जाएगा, मुंशी सदा सुखलाल। नेक्स्ट प्रश्न जो है, भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा क्या है? तो यहां इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा विकल्प ब हो जाए, ख हो जाएगा, 1850 से लेके 1900 ईस्वी तक। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतेंदु युग के लेखक हैं, तो इसमें भी चार विकल्प दिए हुए हैं, तो यहां से विकल्प आपका क, क सही हो जाएगा, बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, सदल मिश्र की रचना है प्रेम सागर, ज्ञान सागर, सुख सागर, नास, नासिक केतो पखाइन। तो यहां पर आपका विकल्प घ सही हो जाएगा, सही जवाब। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतेंदु युग के लेखक हैं, तो चार विकल्प में से आपको चूज करने हैं, तो विकल्प क हो जाएगा प्रताप नारायण मिश्र।
रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं सदा सुखलाल, लल्लू लाल, सदल मिश्र, इंसा अला खां। तो यहां से जो विकल्प आपका जो सही हो जाएगा विकल्प घ हो जाएगा, इंसा अला खां। नेक्स्ट प्रश्न है, राजा भोज का सपना के लेखक हैं। तो यहां से आपका जो सही जवाब हो जाएगा विकल्प ग सही हो जाएगा, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। नेक्स्ट प्रश्न है, महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस संस्था ने आचार्य की उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो यहां से जो विकल्प आपका होगा विकल्प ख सही हो जाएगा, नागरी प्रचारिणी सभा। खड़ी बोली के दर्शन किसमें पहली बार होते हैं? पृथ्वीराज रासो, चंद छंद वर्णन की महिमा, बीसलदेव रासो, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहां से जो आपका विकल्प जो सही होगा विकल्प टू होगा, चंद छंद वर्णन की महिमा। नेक्स्ट है, किसने खड़ी बोली को टकसाली भाषा माना है? तो यहां से विकल्प चार सही हो जाएगा, गिलक्राइस्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से भारतेंदु मंडल का लेखक कौन है? तो इकसठ का आपको जो होगा बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। देखिए भारतेंदु युग में जो जो लेखक हैं आप सारे के बिल्कुल याद करके जाइए। फोर्ट विलियम कॉलेज से रिलेटेड जितना भी फैक्ट होते हैं उसे याद करके जाइए। और जो चार लेखक हैं ना, जैसे लल्लू लाल हो गए, और फिर इधर से हो जाए सदल मिश्र हो गए, और इंसा अला खां हो गए, तो ये सदा सुखलाल नियाज जो हो गए, ये सब सारे के बारे में डिटेल से पढ़ के जाइए, यहीं से आपके प्रश्न बनने के ज़्यादा चांस हैं। और भारतेंदु पूर्व युग से जितने भी हैं और भी हैं, राजा लक्ष्मण सिंह और शिव प्रसाद सितारे हिंद, ये जितनी भी मैं टॉपिक बोलूँ सारे को अच्छे ढंग से करके जाइए। आरंभिक खड़ी बोली गद्य के कौन से दो आधार स्तंभ फोर्ट विलियम कॉलेज में भाषा मुंशी के रूप में नियुक्त हुए थे? तो यहाँ पर भी देखिए चार विकल्प दिए हुए हैं, तो चार विकल्प में से देखिए लल्लू लाल और सदल मिश्र, आपका विकल्प असही हो जाएगा, लल्लू लाल और सदल मिश्र। नेक्स्ट प्रश्न है, लल्लू लाल जी की कृत प्रेम सागर के विषय में कौन सा कथन सत्य है? यह एक अनुवाद ग्रंथ है, इसकी भाषा कथा वार्ता के अनुरूप है, इसके शब्द रूप अनिश्चित, भाषा वर्जी रंजित तथा शैली पंडिताऊ है। इसका अनुवाद अंग्रेजी भाषा से भी हुआ है। यह भारतेंदु पर्वती रचना है। तो यहाँ से देखिए आपके क्या हो जाएंगे विकल्प यहाँ से, तो विकल्प आपको यहाँ से हो जाएंगे, विकल्प आपको बताना है सत्य कौन है, तो विकल्प जो बी है बिल्कुल सही सही जवाब हो जाएगा।
किस आरंभिक खड़ी बोली के लेखक ने निसार उपनाम से उर्दू में भी, भी साहित्य रचना की है? मुंशी सदा सुखलाल, लल्लूलाल, सदल मिश्र, दौलतराम। तो विकल्प यहाँ से पहले से ठीक हो गया है, तो मुंशी सदा सुखलाल। 64 के जो होगा विकल्प ए सही हो जाएगा। पैंसठ नंबर है, उन्नीसवीं सदी के आरंभ में चार ऐसे लेखक आविर्भूत हुए जिन्होंने हिंदी गद्य की आधारशिला रखी। इनमें से किसकी गद्य शैली पर्वतीय गद्य लेखकों द्वारा अपनाई गई है? तो यहां से हो जाएगा विकल्प ब हो जाएगा सदल मिश्र। इनमें से कौन भारतेंदु मंडल का लेखक नहीं है? तो जब तक आपको भारतेंदु मंडल के लेखक याद नहीं रहेंगे कि उसमें कितने लेखक आते हैं, क्या क्या नाम है, तब तक ये प्रश्न आपसे बनेगा नहीं। तो यहां से जो होगा विकल्प द होगा गुलाब राय। नेक्स्ट प्रश्न है, उदय भान चरित किस रचना का दूसरा नाम है? तो यहां से हो जाएगा विकल्प स रानी केतकी की कहानी। इनमें से पंडितापन किस लेखक की भाषा में शुक्ल जी ने माना है? सदल मिश्र, इंसा खान, सदासुख, लल्लूलाल। तो 66 का हो जाएगा विकल्प स सदासुख लाल। हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी है, यह कथन किस लेखक का है? तो ये जो है आपके पास राजा लक्ष्मण सिंह, विकल्प ब सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस गद्य कृति का निर्माण फोर्ट विलियम कॉलेज में हुआ था? तो यहां से जो विकल्प आपका देखिए, विकल्प यहां पर स हो जाएगा नासी केतको पखाइन। 71 निम्नलिखित में से किन लेखकों का संबंध फोर्ट विलियम कॉलेज से था? राजा लक्ष्मण सिंह, शिव प्रसाद सितारे हिंद, राम प्रसाद निरंजनी, बैकुंठकंठ मिश्र, जुगल जुगल किशोर, बाल मुकुंद गुप्त, लल्लूलाल सदल मिश्र। तो यहाँ से आपको बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दे रहे होंगे विकल्प डी लल्लूलाल सदल मिश्र। लल्लू जी द्वारा रचित नहीं है, तो यहाँ पर चार विकल्प दिए हैं, तो यहाँ से जो होगा सुख सागर, ये इनके द्वारा रचित नहीं है। बाकी जितने भी है सिंहासन बत्तीसी, प्रेम सागर, बैताल पच्चीसी, ये लल्लू जी द्वारा रचित है। निम्नलिखित में से कौन भारतेंदु का पर्वती गद्यकार है? तो यहां से आपका जो विकल्प जो सही हो जाएंगे आपको यहां से विकल्प ए होंगे प्रताप नारायण मिश्र।
लाल चंद्रिका के रचनाकार हैं, तो यहां से विकल्प ए हो जाएगा Lallu Lal ji. Fort William college में हिंदुस्तानी के प्रथम प्रोफेसर कौन थे? तो यहां से आपको जो विकल्प होगा गिलक्रिस्ट या गिलक्राइस्ट भी बोल सकते हैं आप लोग इसको। नेक्स्ट है, कौन सा लेखक भारतेंदु मंडल का नहीं है? तो देखिए प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, प्रेमघन, श्रीधर पाठक। तो यहां सबका विकल्प डी होगा, श्रीधर पाठक नहीं है, बाकी तीनों हैं यहां से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा लेखक भारतेंदु मंडल का नहीं है? तो यहां से भी आपका होगा विकल्प डी, आप लोग पकड़ लिए होंगे राजा लक्ष्मण सिंह। बाकी जितने भी हैं ये भारतेंदु युग के हैं। Fort William, Fort William college के हिंदुस्तानी विभाग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यहां से विकल्प आपका सही कर रहे होंगे गिलक्रिस्ट या गिलक्राइस्ट। राजा लक्ष्मण सिंह किस हिंदी के पक्षधर थे? तो यहां से हो जाएंगे संस्कृतनिष्ठ हिंदी, विकल्प ब सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, खड़ी बोली का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि, विकल्प डी सही हो जाएगा, क्योंकि खड़ी मात्रा का प्रयोग अधिक होता है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन कोलकाता के फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंध थे? तो यहां से आपका जो विकल्प हो जाएगा लल्लू लाल। हिंदुस्तानी विभाग की स्थापना सर्वप्रथम कहां हुई थी? तो यहां से सही विकल्प कर रहे होंगे Fort William college Calcutta. Next प्रश्न है, आधुनिक हिंदी साहित्य में राजा द्वय के नाम से विख्यात दो रचनाकार हैं। तो यहां से देखिए विकल्प बिल्कुल हो जाएंगे राजा लक्ष्मण सिंह और राजा, देखिए राजा आपके दोनों याद रखने हैं, लक्ष्मण सिंह, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। हिंदी के लिए खड़ी बोली शब्द के प्रयोग का श्रेय निम्नलिखित में से किसे है? तो यहां से होगा, देखिए आपको घुमा फिरा के एक ही क्वेश्चन को किस प्रकार से पूछ रहा है, आप लोग ध्यान दीजिए। खड़ी बोली शब्द के प्रयोग का श्रेय निम्नलिखित में से किसे है? तो यहां से आपका जो होगा विकल्प द हो जाएगा लल्लू लाल।
उन्नीसवीं सदी में खड़ी बोली का हिंदी के विकास में हिंदी के अस्तित्व की लड़ाई लड़ने वाले रचनाकार कौन हैं? तो चार विकल्प में से बिल्कुल आप लोग सही कर रहे होंगे, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, विकल्प ए सही हो जाएगा। जॉन गिलक्रिस्ट के अध्यक्षता में किस कॉलेज के चार लेखकों ने खड़ी बोली की अनेक शैलियों की नींव रखी? तो यहां से हो जाएगा फोर्ट विलियम कॉलेज। खड़ी बोली गद्य के आरंभिक रचनाकारों में फोर्ट विलियम कॉलेज के बाहर दो रचनाकार कौन-कौन हैं? तो यहां से आपका जो विकल्प जो हो जाएगा, देखिए राजा लक्ष्मण सिंह, शिव प्रसाद सिंह सितारे हैं, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। सदा सुखलाल नियाज और इंशा अल्लाह खान, यही आपका विकल्प सही हो जाएगा, सदा सुखलाल और नियाज और इंशा अल्लाह खान। नवासी नंबर, हिंदी के आरंभिक गद्य लेखकों में से कौन दो लोग फोर्ट विलियम कॉलेज के भाषा मुंशी थे? तो लल्लू लाल और सदल मिश्र, विकल्प आपका यहां से द सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। आज का ये अंतिम प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर करके जाइए। असंगत बताना है। देखिए इधर सुख सागर, प्रेम सागर, रानी केतकी कहानी, नासी केतको पख्यान, ये जो दिया हुआ है आपके पास, ये बुक का नाम दिया है और उसके उधर दिया है लेखक के नाम। तो सुख सागर सदा सुखलाल नियाज बिल्कुल सही है, प्रेम सागर लल्लू जी द्वारा बिल्कुल सही है, रानी केतकी कहानी इंशा अल्लाह खान ये भी सही है, नासकी नासी केतो पखाइन सदल मिश्र ये भी सही है, लेकिन उपयुक्त कोई असंगत नहीं है। तो आपका यहाँ से बाकी जितने भी यहाँ लिखे हुए सारे सही हैं, तो यहाँ से आपका विकल्प आपका ये हो जाएगा यहाँ से आंसर। ओके, तो इस प्रकार के मैंने सारे आपको इस टॉपिक से उन्नीसवीं सदी से जितने भी, अ, महत्वपूर्ण प्रश्न बनते थे मैंने आपको देने का प्रयास किया हूं। और यहाँ से एक से नब्बे अगर एमसीक्यू करके जाते हैं तो आपका दो से तीन प्रश्न आपके बिल्कुल सही होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इस टॉपिक से जितने भी प्रश्न मुझसे बन रहे थे मैंने बना दिए, और आप लोग ऐसे ही मैंने कि कुछ और स्टडी कीजिए ताकि आपका एक भी प्रश्न छूटे नहीं। जितना भी टेस्ट लगा रहे हैं सारे पर मैंने कि एनालिसिस कीजिए कि मेरा कौन सा पोर्शन वीक है, कौन सा स्ट्रॉन्ग है, और जिस जो वीक रहेगा उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट लगाने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस सेट दीजिए, टेस्ट सीरीज दीजिए, तभी आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। Okay, thank you so much for watching my video.